ओनली थ्री मिनट्स में करूंगा टॉपिक क्लियर। दोस्तों इससे प्रीवियस वीडियो में हमने सीखा Tally Prime सॉफ्टवेयर में कैश सेल्स की एंट्री करने का पहला तरीका। आज की वीडियो में इसका दूसरा तरीका सीखेंगे। इसके लिए मैंने वाउचर्स को सिलेक्ट किया और कर दिया एंटर प्रेस। दोस्तों हम आगे वाउचर एंट्री में। यहाँ पर मैंने F8 press किया, सेल्स वाउचर को इस तरह से ओपन कर लिया। F2 press करके जिस डेट में मैं ये एंट्री करने जा रहा हूँ वो डेट मैंने यहाँ पर कर दी। अब दोस्तों हुआ ये कि संजय ट्रेडर्स हमारी डेटर्स पार्टी है जो कि GST में रजिस्टर्ड भी है। अब संजय ट्रेडर्स को मैं कैश सेल करने जा रहा हूँ। कैश सेल का मतलब क्या है कि मैंने इनको जो सेल की उस सेल के लिए मैंने इनको इनवॉइस दिया, तो उस इनवॉइस का जो भी अमाउंट था उसको इन्होंने तुरंत कैश में पेमेंट कर दिया। तो ये हो गई दोस्तों कैश सेल। अब पार्टीज अकाउंट नेम में यदि दोस्तों मैं यहां पर कैश का लेजर लगा देता हूं तो फिर मैं अच्छी तरह से रिकॉर्ड मेंटेन नहीं कर पाऊंगा। तो मैं क्या करूंगा, पार्टीज अकाउंट नेम में यहां पर डाल देता हूं संजय ट्रेडर्स का लेजर, जिनको कि मैं सेल करने जा रहा हूं। लेकिन जैसे ही मैं पार्टीज अकाउंट नेम में संजय ट्रेडर्स का लेजर लगाऊंगा तो ये दोस्तों हमारी एंट्री हो जाएगी क्रेडिट, क्रेडिट सेल की, यानी उधार सेल की। तो मैं इसी तरह से करूंगा क्योंकि इस तरह से मैं अच्छे से रिकॉर्ड को मेंटेन कर पाऊंगा। तो यहां पर मैं क्या करता हूं, पार्टीज अकाउंट नेम में मैंने संजय ट्रेडर्स का लेजर लगा दिया और एंटर प्रेस किया। जैसे ही मैंने एंटर प्रेस किया तो संजय ट्रेडर्स का लेजर जो मैंने क्रिएट किया था तो वहां पर जो भी डिटेल दी थी वो डिटेल यहाँ मेरे सामने इस तरह से ओपन होकर आ गई। अब देखिए इनके पास GST I N भी है, यानी goods and services tax identification number है, यानी ये GST में रजिस्टर्ड है। तो GST में रजिस्टर्ड है तो इनको जो भी मैं सेल करूंगा, इनसे जो भी पैसा रिसीव करूंगा उसको मुझे अच्छी तरह से रिकॉर्ड मेंटेन करना होगा और वो मैं तभी मेंटेन कर पाऊंगा अच्छे से जबकि मैं पार्टीज अकाउंट नेम में संजय ट्रेडर्स का लेजर लगाऊंगा, है ना, यानी मैं उनको उधार सेल करूंगा। तो मैंने यहाँ पर संजय ट्रेडर्स का लेजर पार्टीज अकाउंट नेम में लगा रहने दिया। यदि दोस्तों मैं यहाँ पर कैश का लेजर लगा देता और कैश का लेजर लगाने के बाद एंटर प्रेस करता और यहाँ पर संजय ट्रेडर्स का लेजर लगा देता तो मैं संजय ट्रेडर्स का जो भी रिकॉर्ड है उसको अच्छे तरह से मेंटेन नहीं कर पाता, क्योंकि तब मैं संजय ट्रेडर्स के लेजर में जाकर यदि देखता तो ये सेल उसमें मुझे शो नहीं होती, है ना। तो मैं क्या कर रहा हूँ, पहले इनको उधार सेल ही करे दे रहा हूँ, है ना। तो यहाँ पर सेल्स लेजर में मैंने सेल्स का लेजर लगाया और यहाँ पर जो भी स्टॉक आइटम मैं इनको सेल करने जा रहा हूँ वो मैंने यहाँ पर लगा दिया, है ना। इसके अलावा दोस्तों इस जगह पर मैं आया और यहाँ पर तीन प्रोडक्ट मैं इनको सेल करने जा रहा था तो तीन प्रोडक्ट मैंने यहाँ पर लगा दिया और CGST और SGST का मैंने लेजर लगा दिया क्योंकि ये हमारी स्टेट के हैं, तो मैं ये सेल पर CGST और SGST collect करूंगा, है ना। इस तरह से मैंने इस एंट्री को कर लिया और इसका अमाउंट कितना हो गया, सत्रह हजार दो सौ पच्चीस रुपए। अब हुआ केस क्या कि इन्होंने तुरंत के तुरंत उस पैसे को भुगतान कर दिया था। तो मैं यहाँ पर F6 press करूंगा, कैश हमें प्राप्त हुआ था हाल की हाल, है ना, यानी हमने कैश सेल की थी, जो इनवॉइस का अमाउंट था वो हमें कैश तुरंत उसी समय उन्होंने दे दिया था। तो यहाँ पर मैं लगाऊंगा अकाउंट में कैश का लेजर और यहाँ पर संजय ट्रेडर्स का लेजर लगा दूंगा। कितना अमाउंट था, सत्रह हजार दो सौ पच्चीस रुपए उस इनवॉइस का अमाउंट उन्होंने तुरंत हाथों के हाथ दे दिया था। तो इस तरह से दोस्तों मैंने इस एंट्री को कर लिया। अब इस तरह से जब हम करेंगे तो हम जब संजय ट्रेडर्स के लेजर में जाकर देखेंगे तो वहां हमें दोनों एंट्री मिल जाएंगी, यानी हम अच्छी तरह से रिकॉर्ड को मेंटेन कर पाएंगे। तो ये दोनों तरीके मैंने आपको बता दी, जो भी आपको अच्छा लगे आप उसका यूज कर सकते हैं। धन्यवाद।